Exercise 10.5 का क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। एट्थ क्वेश्चन में बोल रहा है if the non parallel sides of a trapezium are equal prove that it is a cyclic. अगर एक trapezium के non cyc non parallel lines equal है आपस में, तो आप ये प्रूव करो कि वो, वो जो trapezium है वो एक cyclic क्वाड्रिलेटरल है, क्योंकि trapezium भी एक क्वाड्रिलेटरल ही होता है। इसका डायग्राम पहले अपन कंस्ट्रक्ट करते हैं। ये एक सर्कल है, सपोज cyclic क्वाड्रिलेटरल क्या होता है, ऐसा क्वाड्रिलेटरल जो सर्कल के अंदर लाई करता हो, जिसके चारे, चारों वर्टेक्स सर्कल में लाई कर रहे हो। तो मैं यहाँ एक trapezium पहले ड्रॉ कर लेता हूँ। ये मैं चार पॉइंट ले लेता हूँ इस तरीके से, ठीक है। अब ये जो trapezium है, इस trapezium के दो साइड्स आपस में पैरेलल होते हैं, तो ये दो साइड्स आपस में पैरेलल हो गए, और ये जो दो साइड्स होते हैं ये आपस में पैरेलल नहीं होते। इसको नाम दे देते हैं ए, बी, सी और डी, ठीक है। अब यहां पर हम लोग को ये प्रूव करना है, क्वेश्चन में क्या गिवन है कि इस trapezium के, ये जो <coughs> trapezium आपको दिख रहा है, इस trapezium के non-parallel sides equal हैं, तो ये साइड तो पैरेलल है, ये दो साइड्स पैरेलल नहीं है, तो ये इसके इक्वल है। आपको ये प्रूव करना है कि ये जो ए बी सी डी है ये एक cyclic क्वाड्रिलेटरल है, ठीक है। तो इसके लिए प्रूव करने के लिए कुछ कंस्ट्रक्शन करना होगा। कंस्ट्रक्शन क्या करना है, पहले डी से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करना है ए बी पर, और सी से भी एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करना है ए बी पर। नाम दे देते हैं इसको ए बी सी डी, इसको नाम दे देते हैं ई, इसको नाम दे देते हैं एफ, ठीक है। अब हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो दो ट्राइंगल हैं इनको अपन कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करेंगे। इन पहले कंस्ट्रक्शन लिख लेते हैं अपन। कंस्ट्रक्शन क्या करना है, draw DE perpendicular to AB and CF <clears throat> perpendicular to AB, ठीक है। परपेंडिकुलर होने के बाद यहां पर आपको दो ट्राइंगल बनाने के बाद यहां पर आपको दो ट्राइंगल दिखेंगे, एक है ए ई डी, एक है बी एफ सी। इन दोनों का अब अपन कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करेंगे। देखो, in triangle A E D and triangle B F C, D E और सी एफ दोनों परपेंडिकुलर लाइंस है, यानी कि ये दोनों के दोनों एंगल, ये एंगल और ये एंगल 90 डिग्री का होगा। मैं लिख लेता हूं इसका एंगल ई और इसका एंगल एफ, ये दोनों आपस में इक्वल है, ईच 90 डिग्री।
इसके बाद में यहां पर देखो क्वेश्चन में आपको बोला है कि इस trapezium के non-parallel sides equal हैं, तो ये दोनों साइड्स non-parallel हैं trapezium के, तो एडी जो है सीबी के इक्वल है, एडी बीसी के इक्वल है, AD is equals to BC, ये क्वेश्चन में आपको गिवन है। अब इसके अलावा यहां पर आप देखो ये जो डीई है और ये सीएफ है, ये दोनों के दोनों परपेंडिकुलर लाइंस हैं और ये दोनों पैरेलल लाइंस के बीच में। तो पैरेलल लाइंस क्या होता है, ऐसा लाइन जिनका जो डिस्टेंस है वो थ्रू आउट सेम रहता है। यहां पर भी डिस्टेंस सेम है, यहां भी डिस्टेंस सेम है, यहां भी डिस्टेंस सेम है। तो मैं बोल सकता हूं कि ये और ये, यानी कि डीई और सीएफ, ये दोनों आपस में इक्वल हैं। DE is equals to CF। क्यों? क्योंकि distance between parallel lines are equal. ठीक है, अब देखो यहां पर दो ट्राइंगल में तीन चीज अगर आप आपस में इक्वल हो गए तो वो कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो जाता है। किस रूल से हो रहा है देखते हैं। ये 90 डिग्री का एंगल है तो ये हो गया right hand, right angle. AD को देखोगे, एडी इस ट्राइंगल का हाइपोटेनस है, क्योंकि राइट एंगल के ऑपोजिट साइड वाला जो साइड होता है उसको हाइपोटेनस बोलते हैं। यहां पर भी राइट एंगल के ऑपोजिट साइड वाला साइड हाइपोटेनस हो गया, तो ये हाइपोटेनस हो गया। और डीई इस ट्राइंगल का एक साइड है, डीई और सीएफ, तो ये साइड हो गया। बाय आरएचएस ये दोनों ट्राइंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हो गए। अब इस कॉन्ग्रुएंट होने का फायदा भी अपन देखेंगे। यहां पर लिख सकते हैं therefore triangle AED is congruent to triangle BFC by RHS congruence rule. अब अगर दो ट्राइंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हैं तो उनके करस्पॉन्डिंग पार्ट्स आपस में इक्वल होते हैं। मैं बोल सकता हूं कि इस ट्राइंगल का एंगल ए और इस ट्राइंगल का एंगल बी आपस में इक्वल है। लिख लेते हैं, hence angle A is equals to angle B by CPCT, corresponding parts of congruent triangles. ठीक है, इसको दे देते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब आप ध्यान दो, एक trapezium का एक साइड, एक ऑपोजिट साइड का पेयर तो पैरेलल होता है, तो आपको बता दिया कि ये एडी और सीबी पैरेलल नहीं है। इसका मतलब ये है कि डीसी और एबी पैरेलल है, या फिर आप बोल सकते हो कि एबी और डीसी आपस में पैरेलल है। ध्यान से देखो, एबी डीसी के पैरेलल है, तो मैं बोल सकता हूं कि जो एडी है ये एक ट्रांसवर्सल का काम कर रहा है, ठीक है, और ट्रांसवर्सल का काम कर रहा है तो यहां पर एक इंटीरियर एंगल फॉर्म हो रहा है, यहां एक इंटीरियर एंगल फॉर्म हो रहा है। तो पैरेलल लाइंस में एक प्रॉपर्टी है पैरेलल लाइंस का, <clears throat> interior angle on the same side of transversal are supplementary, या इसको को, को इंटीरियर एंगल्स भी बोलते हैं। इन दोनों का जो सम होगा 180 डिग्री का होगा। ठीक है, तो पहले मैं लिख लेता हूं, uh, since A B is parallel to, sorry, हाँ, A B is parallel to D C and A D is a transversal, therefore angle A या डी ए बी लिख सकते हो आप, या फिर आप सिंपली डी भी लिख सकते हो, angle D plus angle, angle A plus angle D लिखते हैं, ठीक है, angle A plus angle D is equals to 180 degree. Reason को इंटीरियर एंगल्स, या फिर आप पूरा भी लिख सकते हो कि interior angle on the same side of transversal are supplementary. अब यहां पर देखो एंगल ए जो है एंगल बी के इक्वल है, इक्वेशन फर्स्ट में हमने प्रूफ किया है, यानी कि ये एंगल इसके इक्वल है। तो अब मैं एंगल ए को एंगल बी से रिप्लेस कर सकता हूं क्योंकि ये दोनों आपस में इक्वल है। अ, एंगल ए को एंगल बी से अगर मैं रिप्लेस कर देता हूं यहां पर तो क्या होगा, आगे लिखेंगे यहां पर एंगल ए को एंगल बी से रिप्लेस अगर करेंगे तो angle B plus angle D is equals to 180 degree. कहां से आया, from equation number first. Angle A जो है एंगल बी के इक्वल है, तो मैं यहां पर एंगल ए को रिप्लेस करके एंगल बी लिख लिया हूं, ठीक है। अब क्या हो रहा है देखो, एंगल बी और एंगल डी इन दोनों का सम 180 डिग्री है। According to theorem number 10.12, theorem 10.12 ये बोलता है अगर किसी क्वाड्रिलेटरल के ऑपोजिट साइड के पेयर का सम 180 डिग्री होता है तो वो जो क्वाड्रिलेटरल है वो एक cyclic क्वाड्रिलेटरल है। आप स्टेटमेंट यहां पूरा लिख सकते हो, if the sum of a pair of opposite angles of a quadrilateral is 180 degree, the quadrilateral is cyclic. ठीक है, मैं सिर्फ थ्योरम 1.2 लिख दिया हूं, आप यहां तक अगर लेकर आ जाओगे तो यहां पर लाने के बाद में आप थ्योरम लिख दोगे और उसके अकॉर्डिंग आप लिख सकते हो therefore A B C D is a cyclic quadrilateral. ठीक है, तो ये हो गया Exercise 10.5 का एट्थ क्वेश्चन। नेक्स्ट वीडियो में अपन इसका अगला क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।